आप सबी का स्वागत है आपके यूटूब चैनल फ्लाइंग सोटिंग जोन में आज इस वीडियो में डियो पीटी के मिनिस्ट्रीज और डियो पीटी के जो कैडर स्ट्रॉक्चर है तो चलिए इसमें मैं सिलसेलवास तरीके से आपको बताता हूँ कि क्यों ये डिपार्टमेंट सभी डिपार्टमेंटों में सबसे बहतरीन है और प्राइम डिपार्टमेंट क्यों कहलाता है वो सारी चीज़े बताऊंगा और स्टैनोग्राफिक की कौन सी ऐसी पोस्ट है जो शायद बहुत से लोगों ने जो भी इस वीडियो को देखेंगे या देखने वाले हैं उन में से मैं गरंटी लेता हूँ कि बहुत सी लोगों को ये पता भी नहीं होगा कि क्या इस्टैनोग्राफी लाइन में ऐसी भी कोई पोस्ट होती है और ये डिऊपीटी में जरूर आपको मिल सकती है अगर आप सही टाइम पर जोइन करते हैं इस टाइनोग्राफर और आप डिपार्टमेंटल एक्जाम्स को भी क्रैक कर लेते हैं टाइम पर तो चलिए बात करते हैं इस पूरे डिटेल में देखे ये जो गैजट है 2010 का है क्यों मैं इसको लेकर आया हूँ ये भी मैं आपको बता दूँ और ये कहां से मिली है मैंने RTI भी लगाई है इस रिगार्डिंग की क्या है रिकुट्मेंट रूल्स तो उन्होंने मुझे जो बोला है मैंने उसके हिसाब से किया है रिपलाई में सिर्फ इतना ही था कि आप ओफिशल साइट पर जाएंगे और C++S कैडर के क्वालम पर जो कैडर स्ट्रक्चर है उसमें इसका रूल्स जो है वो अपडेटिट किया गया है वहां से मैंने ये गैजेट लिया है तो मैं दो चीजों पर बात करूंगा अगर आपके पास कोई लेटेस्ट अपडेट है किसी के भी पास तो मुझे ज़रूर बताईएगा कमेंट करके या मुझे उसका PDF आप मेल कर सकते हैं मेरी mail ID मेरे official channel पर आपको मिल जाएगी तो चलिए इसमें डीटेल में बात करते हैं और मैं इस गैजेट में सबसे पहले आपको उस post के बारे में बताता हूँ जो आप इसमें जानेंगे कि हाँ इस टेनोग्राफी लाइन में ऐसी भी कोई post होती है तो चलिए सुरुवात करते हैं इस टेनोग्राफी ग्रेट डी से जो आपका SSC जो हर साल recruitment कराता है और आप कोई भी recruitment यहर में जाएए आपको C++S केडर ज़रूर मिलेगा ठीक है 90 नहीं 80 नहीं 100% posting आपकी दिल्ली है all over all over life यानि कि आपके पूरी life जितनी भी service होगी आपको दिल्ली में ही विताना है डेपूटेशन वग्यरा मैं हटा रहा हूँ सिर्फ posting ठीक है चलिए अब इसके बाद बात करते हैं पहला promotion अगर आपका होता है तो आप PA बन जाते हैं जिसका grade पे है जो होता है जो होता है अर्टालिस सो चववन सो आपको automatic मिल जाता है चार साल के बाद अर्टालिस सो के पोस्ट पे आने के बाद इसके बाद आता है आपका principal private secretary जिसको PPS कहते हैं इसका जो grade पे होता है 6600 उसके बाद आपका senior PPS जिसका grade पे 7600 होता है इसके बाद जो आपकी post आती है वो है आपकी PSO principal staff officer एक चीज में आपको और बता दूँ आज के टाइम में एक cadre restructure का एक और amendment का जो draft है या आप कह सकते comment है वो फिर से हो चुका है और 2015 में वो जो है भेजा गया था comments के लिए मैं उसके बारे में भी उसके बारे में भी बताऊंगा और उसकी detail भी आपको बताऊंगा ठीक है तो चरिए यह जो post है PSO यह बहुत जवरदस post है और आ लकिन मानिया as a senior joint secretary जो IS level का होता है उसके बराबर रुतबा होता है ऐसी postों में आप ministers के साथ ही लगे होंगे और इतने बड़े-बड़े ministers के साथ आपके पास joint secretary even secretary level तक की persons आपके पास आएंगे आपके minister से मिलने या फिर किसी काम के लिए तो समझ जाए कितनी बहतरीन post है और आपको कितना बड़ा रुतबा दे सकती है तो चलिए अब ये तो थी हमारी वो पोस्टे जिन में आपका promotion होता है या फिर आप limited departmental exam देते हैं तो आब हम बात करेंगे पूरी detail में आखिर कैसे और क्या क्या criteria हर step यानि की stenography line से लेकर senior PPS बनने तक या PSO बनने तक आपको यह है cadre reviewing of central secretary at stenographer service 2015 देखिए 2015 का data है और even हो सकता है इसमें amendment किया भी जा चुका हो या हो सकता है नहीं भी हुआ हो लेकिन मुझे reply में ऐसा कुछ नहीं मिला तो मैं मान सकता हूँ कि इसमें कोई changes नहीं हुए है अभी फिलाल के लिए ठीक है और हर 10 साल 8 साल में आपका जो cadre restructure है वो होता रहता है चाहिए आप किसी भी ministry में जाएं और आपको ये भी बता देता हूँ कि जो DOPT की ministries है जो आपने अभी गैजेट देखी इसका मैं PDF link आपको description पर दे दूँगा आप वहाँ से देखेगा इसमें बहुत सारी ministries है जिसमें यही same role चलता है ठीक है ब्रोड लेंगे तो चलिए आप हम बात करते हैं cadre restructuring में क्यों लेकर आया हूँ तो इसमें जो है आपका पूरे detail में दे रखा है कि आप कितने exams को कब-कब दे सकते हैं और कैसे आपका जो promotion है वो किस level से किस level पर किया जाएगा ठीक है तो सबसे पहली चीज में आपको ये बता दू कि जब आप stenography पे line पे आते हैं यानि कि आप जब SSC की through stenography line में आते हैं तो आपको 2400 grade पे का जो post है वो इसमें C++S schedule में दिया जाता है ठीक है और जब आप 4600 के लिए जाते हैं यानि कि PA बनते हैं तब आपका जो है या तो promotion होता है या limited departmental exam होता है तो देखिए आप सबसे important चीज़ है मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ सबसे पहला जो post है आपकी stenography grade D है ये जो post है आपके direct recruitment के थुरू होती है और ये SSC हर साल कराता है जैसा आप लोग सभी जनते हैं 2400 grade पे की post है इसके अलावा कोई भी post direct recruitment में नहीं आती है SSC के थुरू ठीक है अब हम चलते हैं stenographer grade D personal assistant अगर आप stenographer से PA बनना चाहते हैं तो आपके पास minimum 6 years of eligible service होनी चाहिए limited departmental competitive examination के लिए या फिर 10 years of eligible service होनी चाहिए as a stenographer grade D तो आप PA के लिए eligible हो जाते हैं तो दो तरीकी से promotion है एक है हमारा promotion जो आपका seniority basis पे होता है और एक है LDC जैसा railway में मैंने आपको बताय था और DSSB के new rules के according मैं आपको बताया था ठीक है तो same है कोई problem नहीं है सिर्क problem क्या है जो ratio है वो अलग-अलग है हर department में फिलहाल अभी 2010 के हिसाब से आप gazette में देखेगा 50-50 का ratio है यानि कि 50% आपके LDC से जाएंगे PA बन कर और 50% आपके seniority basis पे जाएंगे अब मैं आपको बता है एक cadre restructuring का या कुछ rules को change करने का और इस rule में क्या होगा कुछ changes क्या होंगे कि जो आपका limited departmental competitive exam है उसके ratio को कम करके seniority basis पे जो promotion है उसको बढ़ाया जाएगा इसका तरक department ने ये दिया है कि जो अफसर है भया आपकी quantity है कम और अगर आपकी quantity है कम तो जाहिर सी बात है कम quantity क को कोई देख भी लेता है तो कई बार दिखता भी नहीं है क्योंकि चस्मा लगाना पड़ता है मोटा मोटा इसलिए stenographer को ignore किया जाता है यही वज़े है कि limited departmental competitive examination से बहुत कई बार ऐसे होते हैं कि जो vacancies है वो fill नहीं हो पाती और लोगों का promotion अटका रह जाता है even seniority basis पे भी इसी वज़े से seniority basis पे वेकेंसी को create किया जाए ज्यादा से ज्यादा इसलिए 2015 में यह जो comments है वो पूछे गए हैं ministries या जो concern department है उनसे ठीक है तो आप समझ गए मेरी बात clear हुआ पिया आप बन गए आप हम चलते हैं personal assistant के बाद private secretary यानि कि PS gazetted post की सुरवात हो जाती है और एक बहतरीन level पर आप पहुच जाते हैं PS बनने के बाद तो PS जो है जब आप PA से PS बनेंगे तो उसके लिए भी दो condition है एक है limited departmental competitive examination 33% के around है मैं भी आपको दिखा दूँगा गैजेट में और promotion जो है वो आपका seniority basis पर होता है तो अगर आप LDCE से PS बनते हैं through PA तो आपको 3 years of eligible service चाहिए ठीक है और अगर आप seniority basis पर बनते हैं तो आपको 5 साल चाहिए अच्छा ये जो time है ये आपका कागजों में है actual में कितना मिलेगा ये तो भाईया DOPT जानती है ठीक है चलिए अब हम बात करते हैं PPS की यानिकी principal private secretary PS से तो इसमें सिर्फ और सिर्फ पर्मोशन हो होती है तो आप seniority basis पर PPS बन जाते हैं इसके बाद आपका आता है senior PPS तो senior PPS के लिए भी same procedure है यानि कि आपको 5 years of eligible service चाहिए as a PPS यानि कि कुल मिला के लगभग 11 साल ठीक है इसके बाद आपका आता है सबसे last यानिकी PSO NFSG grade है ये यानिकी non functional selection grade है ये ठीक है यानिकी senior PPS के grade पे आने के बाद अगर आप 5 साल के approved service कर लेते हैं तो आपको as a NFFG PSO के level पे बना दिया जाएगा ठीक है और अगर 5 साल का senior PPS कोई नहीं मिलता है तो अगर 10 साल का combined regular service किसी ने PPS and senior PPS कर लिया जिसमें से 3 साल वो कम से कम senior PPS रहा हो यानि कि समझ रहे हैं आप senior PPS 5 साल का हो होता है लेकिन अगर PPS और senior PPS दोनों मिला कर 10 साल की service हो जाती है जिसमें कम से कम वो senior PPS 3 साल के लिए रहा हो तो उसको PSO बनाया जा सकता है समझ गया आप मेरी बाद देखिए the proposal for amending the RRs for providing 10 years combined approved service with 3 years regular service at senior PPS is under process यहाँ पर एक disclaimer आप समझ सकते हैं यह अभी under process है यानि कि इस 2015 के rules में इसको डाला जा सकता है या डाला गया होगा ठीक है तो यह अभी proposal में है amendment proposal में है लेकिन दिया जा सकता है आप यह मान सकते हैं अगर approval मिलती है उपर वाला D.O.P.T. चाहे तो आपको देख सकता है ठीक है तो यह तो रही यह बात अब मैं आपको confusion create जो आपकी मन में हो रहा होगा कि यह departmental exam है तो कितने कितने percentage में तो मैं आपको इस gazet में clear कर देता हूँ देखे मैं ज्यादा इसलिए detail में नहीं जा रहा है gazet में बहुत कुछ दिया हुआ है यानि कि कितनी seat होंगे क्या क्या होगा सब कुछ mention है इसमें ठीक है तो मैं इसलिए ज्यादा detail में नहीं जाओंगा आपको बस एक बड़ी बड़ी नजर में आपको बता रहा हूँ कि आखिर इसमें क्यों प्रमोशन और किस लेवल पर कैसे होता है ठीक है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ देखे PA का जो रूल है आप देख रहा हूँगे रूल नंबर 11 के 1st में 50-50 यानि कि 50 seniority basis पे होगा और 50 आपका जो है LDC के basis पे होगा ठीक है उसके बाद जब आप TS level पर आते हैं तो यहाँ पर जो level है वो थोड़ा सा change है 66% आपका जो होगा वो seniority basis पे होगा और जो 33.33% रूल नंबर 10 और 1st में देखिए 33.33% जो है वो आपका competitive limited departmental competitive examination के थ्रू होगा इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है इतना ही simple था हाँ यह ज़रूर है कि जो आपका initial level का promotion है वो थोड़ा सा slow है slow क्यों है वो आपको मैंने तर्क पहले ही बता दिया था लेकिन अगर आप इस ministry में बहुत young age में लग जाते हैं 18-19 साल में लग जाते हैं तो यह 99% आपके chance है था कि आप even senior PPS बनके तो retire होंगे ही होंगे और आप as a senior PPS 3-4 साल की service आप दे देंगे Central Government में DOPT में और बहुत बहुत बहुतरीन ministries हैं जो मैंने आपको बताया था कि इसमें कितनी ministries हैं तो आप इस DOPT के इस gazette को देख लीजेगा देखिए यहाँ पर लगभग लगभग आपको तकरीबन 40 ministries मिलेंगी जो DOPT के rules को follow करती है यानि कि 40 ministries के जो rules हैं वो इस gazette में है अगर यह video information आपको अच्छी लगी हो तो like और share कर देना अगर आप channel पर नए है तो channel को subscribe ज़रू कर लें और अगर आपको कोई promotion या इससे detail चाहिए तो comment पर बताएं मैं ज़रूर आप तक ऐसी video लाने के लिए पूरे कोशिश करूँगा Thank you so much